इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल Apply Now में। दोस्तों, अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं और रेलवे में जॉब करना चाहते हैं और आपकी एज 18 से भी कम है तो आज की ये भी हमारी वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखेगा। तो सबसे पहले तो अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ आज ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो हम डालें तो सबसे पहले आप पे नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए बात करते हैं आज की लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में। आज की वैकेंसी आपकी निकाली गई है आरआरसी की तरफ से। आरआरसी यानी रेलवे रिक्वायरमेंट सेल की तरफ से आपके ईसीआर यानी ईस्ट कोच रेलवे की तरफ से भुवनेश्वर में आपके ट्रेड अप्रेंटिस 2022 के ऑनलाइन फॉर्म निकाले गए हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें फॉर्म डेट की। तो इसके फॉर्म आप 8 फरवरी 2022 से भर सकते हैं, जिसके लास्ट डेट आपको 7 मार्च 2022 तक दे रखी है। कुल टोटल वैकेंसी की बात करें तो इसमें आपको वैकेंसी भी काफ़ी अच्छी 756 सीट निकाली गई है। Application fees general OBC EWS candidate की हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। वहीं आप एससी एसटी फीमेल कैंडिडेट है तो आपसे कोई भी फीस नहीं लिया जाएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें एज क्राइटेरिया की। तो इसमें एज आपका सात मार्च 2022 से काउंट किया जाएगा, जिसमें मिनिमम 15 ईयर्स से लेकर मैक्सिमम 24 ईयर्स के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आप ओबीसी कैंडिडेट है तो ओबीसी को three years and SC ST को फाइव ईयर्स का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें एलिजिबिलिटी और सैलरी की। तो अगर आप दसवीं पास हैं और आपके 50 परसेंट आ रखे हैं और साथ ही में फ्रेंड आपने आईटीआई कर रखा है रिलेटेड ट्रेड के अंदर, जैसे फिटर, मैकेनिकल, कारपेंटर, रेफ्रिजरेटर और भी आपकी कई सारी ट्रेड आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, तो आप इस फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। वहीं स्टिपेंड की बात करें तो इसमें आपको स्टिपेंड ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ दिया जाएगा। वहीं सिलेक्शन की बात करें तो इसमें आपसे कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा। इसमें आपके टेंथ क्लास के मार्क्स और आईटीआई के मार्क्स के बेस पे मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें अप्लाई प्रोसेस की। तो सबसे पहले आपको अप्लाई के लिंक पर क्लिक करना है। अप्लाई का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। स्टेप टू में आपको अपनी personal and education details fill कर लेनी है। स्टेप थ्री में आपको एग्जामिनेशन फ़ी पे करना है। एग्जामिनेशन फ़ी आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं, जैसे debit card, credit card, UPI, जिससे भी आपको ठीक लगे। फॉर्म भरने के बाद फ्रेंड्स आपको फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल लेना है, या फिर आप चाहे तो पीडीएफ भी सेव करके रख सकते हैं फॉर फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप सभी को पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।